Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अडानी ग्रुप के शेयर्स के बारे में। अडानी ग्रुप के ऊपर अमेरिका ने फैसला लिया है और अडानी ग्रुप के ऊपर जो हिंडनबर्ग ने आरोप लगाए थे उनकी जांच की गई थी और उस जांच के अंदर क्या पाया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, सेबी ने क्या कहा है, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है। आपको अब क्या करना चाहिए वो सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है, तो पूरा वीडियो देखना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है और साथ में आप अपने ट्रेड के बारे में हमसे डिस्कस कर सकते हो। कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो जांच की गई थी, हिंडनबर्ग ने अडानी के ऊपर यहां पे आरोप लगाए थे कि अडानी ग्रुप ने बहुत सारे यहां पे फ्रॉड किए हैं, ठीक है। अब यहां पे आप देखोगे कि मार्केट के अंदर न्यूज आई है आज ही, यानी फिफ्थ दिसंबर को न्यूज आई है आठ बजे के करीबन, और उस न्यूज के चलते हुए मार्केट के अंदर फिर से अडानी ग्रुप के शेयर हैं वो रॉकेट बने हुए हैं, ठीक है। और ये जो जांच है वो किसने की थी, यूएस की तरफ से की गई थी। यूनाइटेड स्टेट इंटरनेशनल का यहाँ पे एक डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन है जिसको बोला जाता है डीएफसी, ठीक है, डीएफसी इसने जांच की थी। और ये इसने जांच क्यों की थी, क्योंकि यहां पे आपको मैं बताना चाहूंगा कि अडानी ग्रुप है वो उनसे लोन ले रहा था और लोन लेकर के जो श्रीलंका के अंदर एक पोर्ट था, पोर्ट यानी कंटेनर पोर्ट का काम जो अडानी पोर्ट है उसके थ्रू एक डील की गई थी, तो उसके लिए लोन लिया गया था। तो उस लोन यहाँ पे लोन लिया था तो उसकी वैलिडिटी है वो बढ़ाने के लिए जब यूएसए यहाँ पे US DFC के पास गए तो उन्होंने जांच की और जांच के अंदर उन्होंने क्या कहा, उन्होंने यूएस ने अडानी ग्रुप को क्लीन चिट दी है और साफ साफ कह दिया है कि अमेरिकी सरकार की जांच में हिंडनबर्ग के आरोप गलत पाए गए हैं। यानी कह दिया है कि अमेरिकी सरकार ने जो जांच की है उस जांच के अंदर हिंडनबर्ग ने जो आरोप लगाए हैं अडानी ग्रुप के ऊपर वो बिल्कुल गलत हैं और हिंडनबर्ग ने सिर्फ और सिर्फ अडानी ग्रुप से हंड्रेड बिलियन डॉलर का यहां पे क्या किया है, जो यहाँ पे मार्केट से पैसे कमाए हैं अडानी ग्रुप के शेयर से शॉर्ट सेलिंग करके। तो ये एक चीज है यहाँ पे निकल के आई है, बिल्कुल क्लीन चिट मिल चुकी है अडानी ग्रुप को लेकर के यहाँ पे यूएस की तरफ से। तो यहाँ पे दो चीज एक और, एक और हुई है, अडानी पोर्ट्स को लेकर के एक और खबर आई है कि अडानी पोर्ट है वो बहुत अच्छा कर रहा है और यहाँ पे मार्केट शेयर है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है और इसकी जो यहाँ पे असेट क्वालिटी है और जो यहाँ पे इसकी डील्स हैं वो काफी अच्छी हो रही हैं। तो यहाँ पे श्रीलंका के अंदर एक पोर्ट का यहाँ पे काम चल रहा था, तो उस पोर्ट के एक्विजिशन के लिए यहाँ पे लोन लिया गया था, तो वहां पे उसकी वैलिडिटी है वो भी बढ़ा दी गई है और अंबुजा और सांगी इंडस्ट्री इनके अधिग्रहण को भी पूरा कर लिया गया है। तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज है। और कोटक यहाँ पे सिक्योरिटीज है उसकी तरफ से भी अडानी ग्रुप के ऊपर, अडानी एंटरप्राइजेस के ऊपर काफी अच्छी रिपोर्ट जारी की गई है। तो ये चीज हो गई।
अब जो यहाँ पे रिजल्ट है, जो यहाँ पे न्यूज़ है, वो हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग की जो यहाँ पे जारी की गई थी, हिंडनबर्ग ने आरोप लगाए थे, उनकी जांच करके जो क्लीन चिट दी है US DFC ने, यूएस सरकार ने। तो यहाँ पे ब्लूमबर्ग ने ये जो रिपोर्ट है वो छापी है, आप देख सकते हो 5 दिसंबर है और 8:35 एएम पे यहाँ पे रिपोर्ट है वो जारी हो चुकी है। और इसके अंदर साबे यहाँ पे कह दिया है US examined Hindenburg allegation before giving loan to Adani. ठीक है, अडानी को लोन देने से पहले हिंडनबर्ग के एलिगेशन को यहां पे नकार दिया है। और इसने यहां पे लिखा हुआ है कि ये जो आरोप लगाए हैं वो इररिलेवेंट हैं, यानी वारंट रिलेवेंट। और इसने कहा है कि 100 बिलियन डॉलर यहां पे शॉर्ट सेलर हैं हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रुप के शेयर से कमाए हैं और ये सिर्फ कमाने के लिए काम करते हैं, ये आरोप हैं वो गलत हैं। अब तो ये चीज हो गई। और इसी के अलावा आपको मैं बताना चाहूंगा कि दो तीन से यहाँ पे दो से तीन दिन पहले सेबी ने सुप्रीम कोर्ट को यह भी कहा था कि यहाँ पे अब हमें ज्यादा टाइम लेने की जरूरत नहीं है, हमें टाइम लेने की जरूरत नहीं है। जो भी मामले थे यहाँ पे 24 केसेस थे, उनमें से 22 मामलों की जांच करके हमने रिपोर्ट सौंप दी थी और दो ऐसे मामले हैं जो बहुत बड़े नहीं हैं और यूएस की तरफ से जो डीएफसी उसने जांच करके सिंपल शब्दों में बोल दिया है कि कोई भी यहाँ पे गलती नहीं है अडानी ग्रुप की। तो यहाँ पे सेबी ने कहा है सुप्रीम कोर्ट से कि ज्यादा यहां पे जांच करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी अडानी ग्रुप के अंदर गलत नहीं हुआ है। तो ये भी एक न्यूज आ रही है। तो यहां से सभी तरीकों से आप देखोगे कि अडानी ग्रुप को क्लीन चिट मिलती हुई नजर आ रही है। अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आता है, वो भी यहां पे देखना होगा। लेकिन मैंने आपको ये चीज जब आरोप लगे थे उस टाइम पे ही बता दी थी कि इस प्रकार के आरोप हैं वो अडानी ग्रुप के अंदर बहुत पहले ही लगे हुए हैं और इसी प्रकार की गिरावट है वो अडानी ग्रुप के अंदर 3-4 बार पहले भी हो चुकी है। जैसे 2008 में आप देखोगे, 2011 में देखोगे, 2000, अ, यहाँ पे सॉरी 2015-16 के अंदर है और यहाँ पे अभी भी ये जो यहाँ पे गिरावट हुई है उतनी ही प्रकार की गिरावट पहले भी हो चुकी थी। 3 से 4 बार पहले इसी प्रकार की गिरावट हो चुकी थी, वापस शेयर है वो ऊपर के अंदर लाइफ हाई बनाता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा था। तो इस टाइम पे भी आप देखोगे वापस से लाइफ हाई की तरफ जाने वाले हैं शेयर। तो यहाँ पे अडानी पोर्ट को देख लो, यहाँ पे पहले भी इसी प्रकार की गिरावट हुई थी और अभी भी यहाँ पे गिरावट हुई है। तीन बार पहले, दो बार पहले हो चुकी थी और अभी यहाँ पे तीसरी बार हुआ है। और यहाँ पे भी देखोगे तो यहाँ पे वापस से अपसाइड में जाने की पूरी तैयारी कर चुका है और इसने अपसाइड में यहाँ पे लाइफ हाई की तरफ पहुंच चुका है। अडानी ग्रीन को आप देखोगे तो पहले 2019 के अंदर, 2020 के अंदर इसी प्रकार की गिरावट हुई थी और फिर यहां पे भी आप देखोगे तो ये अब वापस से अपसाइड में जाने की कोशिश करेगा। तो मैंने ये जो चार्ट है, ये रिसर्च है, आपको पहले एकदम क्लियर करके समझा दिया था कि अडानी ग्रुप बहुत बड़ा ग्रुप है और यहाँ पे आरोप लगाए गए हैं, साबित नहीं हुए हैं। जो हिंडनबर्ग है वो यहाँ पे शॉर्ट सेलिंग ग्रुप है, तो शॉर्ट करके न्यूज फैला करके शॉर्ट किया जाता है वहां पे और पैसा कमाया जाता है। तो उन्होंने आरोप लगाए हैं और ऐसे ही आरोप पहले भी लगाए गए थे अडानी ग्रुप के ऊपर और मैंने आपको कहा था कि ये आरोप यहाँ पे साबित नहीं हुए हैं और ये आरोप ज्यादातर ये चांसेस हैं कि साबित नहीं होंगे, तो आपको लेने के चांसेस हैं। और अब सामने निकल के सब आ रहा है। US DFC की तरफ से भी ये कहा गया है कि कोई गलत नहीं किया गया है अडानी ग्रुप के अंदर और सेबी ने भी कहा है सुप्रीम कोर्ट को कि अब जांच करने की जरूरत नहीं है, हमने जो रिपोर्ट सौंपी है वो सफिशिएंट है यहाँ पे डिसीजन के लिए, कोई गलती नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही जिस प्रकार से ये चार्ट आपको दिखा रहा हूं, ये पहले के चार्ट हैं जो मैंने आपको पहले रिसर्च करके वीडियो बना करके दिखाया था कि हिस्ट्री के अंदर पहले अडानी ग्रुप में ऐसे हो चुका है, इसी प्रकार की गिरावट हो चुकी है, लेकिन फिर से ये शेयर है ऊपर जाते हैं। ये इनकी फितरत है, ये इसी प्रकार से काम करते हैं, न्यूज फैला करके रेप्यूटेटेड आदमी को गिराया जाता है और फिर वहां से वो उठ करके जाता है, मजबूत होता है तब। तो अब फैसला आपको करना है कि आपको अडानी ग्रुप के अंदर क्या करना है। मेरी राय पहले भी आपको ये थी कि इसके अंदर आपको बने रहना चाहिए, काफी अच्छी अपसाइड बनने वाली है और इसके अंदर कोई गड़बड़ नहीं होने वाली है, क्योंकि अडानी ग्रुप यहाँ पे बहुत बड़ा ग्रुप है और ये इंडिया की एक शान है एक तरीके से, ठीक है। अब शान का मीनिंग ये नहीं है कि ये ही इंडिया की शान है, लेकिन इसने बहुत अच्छे काम भी किए हैं, बहुत जगह अपनी जो यहाँ पे सेवाएं हैं वो देता है और बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो यहाँ पे इंडिया के अंदर प्रोडक्शन करती हैं। अगर यहाँ पे इसके ऊपर आरोप लगता है तो इंडिया की साख के ऊपर भी आरोप लग, आरोप ही लगने वाला था, इंडिया के अंदर ट्रस्ट नहीं होने वाला था। तो यहाँ पे सभी आरोप हैं वो गलत साबित होते हुए नजर आ रहे हैं। तो इनको अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है। अब यहाँ पे लगभग 95% ये फिक्स हो चुका है कि अब अडानी ग्रुप के अंदर कोई भी गड़बड़ नहीं है। तो सभी मैंने खबरें आपको बता दी हैं, जो न्यूज आई थी वो मैंने आपको बता दी है। मेरा व्यू आपको मैंने पहले भी बताया था और अब भी बताया है, आपको खुद से डिसाइड करना है चाहिए कि क्या करना है ग्रुप के अंदर। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.